Hello students, this is Vijay और आपका स्वागत है CCL क्लासेज में। तो आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे class 11th mathematics chapter 1 के एमसीक्यूज। तो चलिए शुरू करते हैं वेरी फर्स्ट क्वेश्चन से। First question is, if set A is 3 6 9 12, set B is also given and X is a universal set, then the set B minus A का होल कॉम्प्लीमेंट। तो सबसे पहले B माइनस A फाइंड करना है। B माइनस A क्या होगा, B के एलिमेंट और A के एलिमेंट जो कॉमन है वो कट जाएंगे, एक एक्स्ट्रा एलिमेंट वो भी कट जाएंगे, यानी कि टोटली B के वो एलिमेंट बचेंगे जो दोनों में कॉमन ना हो। ये होता है B माइनस A। 4 इसमें, इसमें नहीं है तो 4 आ जाएगा, कोमा 6 इसमें और इसमें तो 6 कैंसल। उसके बाद 8 इसमें, इसमें नहीं तो 8 आएगा। 10 बी सेट में है, ए सेट में नहीं है तो यानी कि 10 आ जाएगा। 12 दोनों में है तो 12 नहीं आएगा। तो बेसिकली हमारे पास क्या आ गया, 4 8 10, B माइनस ए। अब इसका कॉम्प्लीमेंट करना है, यानी कि यूनिवर्सल सेट में से इन सभी सेटों को हटाना है, इन सभी एलिमेंट्स को, बाकी बचे एलिमेंट्स आ जाएंगे। तो B माइनस ए का होल कॉम्प्लीमेंट क्या आ जाएगा, 1 2 3 4 नहीं आएगा, 5 6 7 8 भी नहीं आएगा, 9 10 भी नहीं आएगा, उसके बाद 11 और 12। अब ये देख लो आप कौन से ऑप्शन में है, 1 2 3 5 6 7 9 11 12। तो ऑप्शन सी क्या है इसके लिए राइट। आप हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो, वहाँ पे इसके आंसर पे अगर आप क्लिक करोगे तो आंसर आपको शो हो जाएगा कि इसका आंसर क्या है, सी। अब next question number second, if G is seven comma eight and H is five four two, then number of subsets of G cross H. तो G क्रॉस H के टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हो जाएंगे, इसके 2 इसके 3, 2 गुना 3 6, तो number of elements G cross H कितने आ गए, 6। अब हमें क्या बताना है, सबसेट। तो सबसेट कैसे निकालते हैं, 2 की पावर n, n कितना आ गया 6, तो 2 की पावर 6 यानी कि 64। तो 64 क्या इसका आंसर। अगर जब भी आपको नंबर ऑफ सबसेट्स फाइंड करने हैं तो वो कैसे फाइंड करोगे, 2 की पावर n से। n क्या है, number of elements in given set. अब उसके बाद next question number third, A is given X such that X is a prime number, set A is. तो सेट ए बताना है क्या होगा, प्राइम नंबर्स का एक सेट है। क्या आप प्राइम नंबर्स को काउंट कर सकते हो?
तो आप कहोगे कि सर कर सकते हैं और नहीं भी, ये कैसा आंसर हुआ? नहीं कर सकते क्योंकि कुछ लिमिट तक कर सकते हैं। जैसे अगर हमें दिया हुआ था कि x is a prime number up to hundred, तो कहते कि हाँ सर हंड्रेड तक तो हम काउंट कर सकते हैं या थाउजेंड तक, लेकिन इनफाइनाइट नंबर्स है तो सेट ए क्या होगा हमारे पास, इनफाइनाइट। इसका आंसर क्या आएगा, option C. Next fourth question, set A is given A E I O U, number of subsets of set A is. अभी अभी बताया नंबर ऑफ सबसेट्स कैसे फाइंड करते हैं, टू की पावर एन से। एन क्या नंबर ऑफ एलिमेंट्स, तो इसमें कितने एलिमेंट है, फाइव, तो टू की power five which is thirty two, option C. अब next question number fifth, set A is given A B C, set B is given A B C D E, A intersection B बताना, दोनों में कॉमन क्या है, A A B B C C, यानी कि A B C A B C, ये तो सेट ए ही लग रहा है, हाँ सेट ए है, तो यानी कि ऑप्शन ए क्या है, राइट। और ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके HBSE में प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चंस हैं, तो अगर आप इनको करके चले जाओगे तो डेफिनेट है कि आपके अच्छा स्कोर होगा मैथमेटिक्स में। अब next question number six, in a school there are twenty teachers who teach mathematics और फिजिक्स। आपको मैंने इंट्रोडक्शन में बताया था कि जहां भी और आ जाए यानी कि मैथमेटिक्स और फिजिक्स, तो और का मतलब क्या होता है, यूनियन, यानी कि number of elements, number of teachers दिया हुआ है यहाँ पे, तो हु टीचेज मैथमेटिक्स और फिजिक्स, यानी कि मैथ यूनियन फिजिक्स कितने हैं, twenty. Of these twelve teach math, twelve math teach करते हैं and four teach math and physics, number of teachers who teach physics are, यहाँ पे टीचर्स आएगा, तो बताना है कि फिजिक्स के कितने टीचर होंगे। तो दो मेथड है, वेन डायग्राम से इजीली कर सकते हैं इसको। कैसे देखो, फोर तो दोनों में कॉमन है, टोटल इसके है ट्वेल्व और ये कितना है फोर कॉमन, यानी कि इसके कितने बच गए, केवल एट बच गए, आठ और चार बारह, तो बाकी बचे ट्वेंटी है टोटल, तो आठ आ जाएगा बाकी केवल फिजिक्स के। लेकिन यहाँ पे फिजिक्स दिया हुआ है तो आठ और चार बारह, बारह आ जाएगा इसका आंसर। अब आप कहोगे कि सर ये तो समझ में नहीं आया वेन डायग्राम, तो कोई बात नहीं, फॉर्मूला बता देते हैं आपको। देखो ए इंटरसेक्शन बी, यानी कि दोनों में कॉमन कितना है, एम यूनियन पी में सम कितना, sorry total twenty sum, twelve like physics, sorry math, twelve like math, physics के मान लेते हैं हम पी लाइक करते हैं फिजिक्स को या फिर पढ़ाते हैं, माइनस दोनों में कॉमन चार। अब इसको सोल्व करना है, बारह में से चार गया आठ, बीस बराबर है आठ plus number of teachers in physics, तो आठ उस तरफ जाएगा माइनस हो जाएगा, यानी कि कितना आ गया, बीस में से आठ गया बारह। फॉर्मूले से भी इजीली सॉल्व कर सकते हैं। हमें तीन चीज़ गिवन है, एक चीज़ हमें फाइंड करनी थी, तो ट्वेल्व आ जाएगा इसका आंसर। अब next question number seventh.
Which of the following statement is not correct? Given X is a universal set, A and B are two sets. अब देखो आपको ऑप्शन कैसे दिए हुए हैं, तो इसका सबसे आसान तरीका बताता हूँ आपको कैसे आप इनको कर सकते हो। देखो हम एक्स एक यूनिवर्सल सेट मान लेते हैं, कोई भी हमने मान लिया, चलो एक दो तीन, कोशिश करना थोड़ा स्मॉल माने ताकि इजीली सोल्व हो जाए। एक्स को मैंने मान लिया वन और ए को मान लिया सॉरी और बी को मान लिया टू, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। अब A minus B, A minus B यानी कि ए माइनस बी कितना आ जाएगा, वन ही आएगा, माइनस मैंने आपको बता दिया था। ए माइनस बी क्या सबसेट है या इक्वल है ए के? बिल्कुल इक्वल है, तो पहला तो सही है। अब दूसरा A intersection B, A intersection B कितना है, फाइव। क्या ये सबसेट है ए यूनियन बी का? फाइव तो phi is subset of every set, ये तो आपको पता होना चाहिए, phi is subset of every set, तो सेकंड वाला भी राइट है। अब ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट, ए यूनियन बी यानी कि वन और टू, और इसका अगर कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो वन और टू के अलावा क्या बच गया, थ्री। ये क्या आ गया, ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट। और अब ए का कॉम्प्लीमेंट, ए का कॉम्प्लीमेंट कितना होगा, टू थ्री, और बी का कॉम्प्लीमेंट वन थ्री, और इन दोनों में कॉमन क्या है, कॉमन है सर थ्री, तो ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट भी थ्री और ए का कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट भी थ्री, यानी कि ये भी ठीक है। तो गलत कौन सा है फिर, फोर्थ वाला। अब आप वेरीफाई भी कर सकते हो कैसे, <clears throat> ए का कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट क्या आया, थ्री। अब ए का कॉम्प्लीमेंट यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट करना है तो इसका और इसका यूनियन कर दो, क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास वन टू थ्री। क्या ये और ये बराबर है? तो आप कहोगे नहीं सर, तो इसका आंसर क्या है, डी, ये क्या है, करेक्ट नहीं है। अब eighth question, a set contain n elements, power set contain, power set क्या होता है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स या फिर number of elements in subset of any set, और इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं, टू की पावर एन से। तो set contain n elements, then power set contains two की power n elements. Next ninth question, let A set given one two three, B set three four, C four six seven. तो मैं बताना है A intersection B union C. सबसे पहले बी यूनियन सी करना है, तो बी और सी को ऐड करते हैं थ्री फोर फाइव सिक्स, क्या आ जाएगा थ्री फोर फाइव सिक्स। अब इसमें से A intersection B union C करते हैं तो क्या होगा, देखो ए सेट क्या है वन टू थ्री और बी यूनियन सी क्या है थ्री फोर फाइव सिक्स, दोनों में कॉमन क्या है थ्री, इसमें भी और इसमें भी, तो यानी कि थ्री क्या आ जाएगा इसका answer, which is option A. अब next tenth question, if A and B are two disjoint set. मैंने इंट्रो में बताया था क्या कि डिसजॉइंट सेट क्या होते हैं, वो दो सेट्स जिनमें इंटरसेक्शन क्या हो फाई, या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं इसको। तो ये क्या होगा हमारे पास डिसजॉइंट सेट होंगे ए और बी। तो अगर ए इंटरसेक्शन बी फाई है तो ए यूनियन बी क्या हो जाएगा फिर N A plus N B minus phi, minus phi, phi एक सेंस में जीरो ही होता है, तो क्या माइनस जीरो करने की जरूरत है? नहीं। तो एन ए यूनियन बी क्या आ जाएगा N A plus N B, which is option A. अब next question number eleventh, two sets have M and N elements. दो सेट हमारे पास जिनमें एम और एन एलिमेंट्स हैं। एक सेट में लेट से सेट ए, इसमें एम एलिमेंट्स है, एक सेट बी लेट से इसमें कितने एलिमेंट्स गिवन है N. The number of subset of first set is one one two more than that of second, यानी कि जितने इसमें सबसेट है ये क्या है एक सौ बारह ज़्यादा है दूसरे वाले नंबर ऑफ सबसेट्स के मुकाबले। तो value of M and N are, तो वैल्यू ऑफ एम और एन बतानी है। तो इस तरह के क्वेश्चन में मैं प्रेफर करूंगा कि आप एमसीक्यू यानी कि ऑप्शंस की मदद लें। कैसे देखो, पहला ऑप्शन है सेवन और फोर, तो number of elements in subset of A कितने हो जाएंगे टू की पावर सेवन, दो की पावर सात कितनी होती है एक सौ अट्ठाईस, और चार दो की पावर चार सोलह। तो ये तो है हमारे पास number of elements in subset of A कितने हैं एक सौ अट्ठाईस, और ये बी के सबसेट के एलिमेंट्स। अब अगर सोलह में एक सौ बारह ऐड करूं तो एक सौ अट्ठाईस आएगा, बिल्कुल आएगा। तो ऑप्शन ए क्या है इसका राइट, कि जो नंबर ऑफ सबसेट है फर्स्ट सेट के वो क्या है एक सौ अट्ठाईस है, वो एक सौ बारह ज़्यादा है सेकंड वाले से, बिल्कुल सही है। सेकंड वाले के सिक्सटीन सबसेट है, उसमें एक सौ बारह ऐड करेंगे तो एक सौ अट्ठाईस। अब लास्ट क्वेश्चन आज का, question number twelve, number of elements in set A A comma B such that A square plus B square is equals to nine and A comma B belongs to Z. Z क्या होता है इंटीजर। ए और बी जेड से बिलोंग करते हैं और हमें बताना है कि A square plus B square nine हो, ऐसे कितने एलिमेंट्स पॉसिबल है, यानी कि कितने पेयर बन सकते हैं ए और बी के। तो देखते हैं कितने पेयर बन सकते हैं। A square plus B square nine कब आएगा, जब ए क्या हो प्लस माइनस वन हो और बी क्या हो, प्लस माइनस टू हो। स्क्वायर दिया हुआ है ना, तो थ्री का स्क्वायर नाइन, थ्री आएगा और यहाँ पे जीरो, क्यूब सोच रहा था मैं। तो देखो अगर हम ए को जीरो रखें और बी को रख दे थ्री, तो क्या पॉसिबल है दोनों के स्क्वायर का सम नाइन? बिल्कुल। अब अगर मैं ए को जीरो रख दूं और बी को रख दूं माइनस थ्री, क्या अब भी पॉसिबल है? तो यहाँ पे हमारे पास कितने पेयर आ गए, number of elements in set A, A comma B. तो कैसे बनेगा ये देखो, एक तो बन जाएगा हमारे पास जीरो कोमा थ्री और एक बन जाएगा जीरो कोमा माइनस थ्री। तो यहाँ पे इसके कितने एलिमेंट्स आ जाएंगे, दो एलिमेंट्स। तो इसके लिए ऑप्शन बी क्या होगा, राइट। तो यहाँ पे एंड करते हैं। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।